Hello student, welcome to the M study material channel. आज के इस प्रैक्टिकल लेक्चर में हम आगे के Operators के बारे में देखे थे। देखेंगे पिछले प्रैक्टिकल लेक्चर में हमने लॉजिकल Operators तक देख लिया था, उसके आगे के Operators हम देखेंगे। उसके बाद वाला ऑपरेटर है bit wise operator. Bit wise operator में हमारे पास आएँगे bit wise and, bit wise और, bit wise XOR, bit wise left shift और बिट वाइज राइट शिफ्ट। ठीक है, एक और होता है बिट वाइज वंस कॉम्प्लीमेंट, पर वो कंपाइलर में रन नहीं होता है, वो डायरेक्ट टूज कॉम्प्लीमेंट देता है और हमको चाहिए वंस कॉम्प्लीमेंट। ठीक है, इसलिए हम उसको छोड़ के बाकी के सारे Operators देखते हैं। हमने थ्योरी में क्वेश्चंस करा था, क्वेश्चंस करे थे जिसमें हमने ए की वैल्यू सिक्सटी ली थी और बी की वैल्यू थर्टीन। आप उसके लिए वो वाला वीडियो देख सकते हैं, उसमें हमने पूरा सॉल्व करके देखा था। तो अभी हम केवल प्रैक्टिकल करके देख रहे हैं। तो हमने सी में लिखा ए एंड बी। ठीक है, हम इसमें बिट वाइज में क्या होता है, बीट वाइज होता है, हर बीट की कैलकुलेशन होती है। ठीक है, तो अब सी की वैल्यू क्या आएगी जब हम एंड करेंगे ट्वेल्व। ठीक है, सिक्सटी को बाइनरी में लिखेंगे, थर्टीन को बाइनरी में लिखेंगे और दोनों की एट एट बिट्स में लिखेंगे और चेक करेंगे, दोनों वन होंगे तो ही हम आंसर में वन लिखेंगे। तो ये इसका आंसर आएगा ट्वेल्व। ठीक है, तो ये बाइनरी में आप सॉल्व कर सकते हैं इसको। जब हम इसका बिट वाइज और करेंगे, सिक्सटी और थर्टी का बाइनरी लिखेंगे, ठीक है, और एक भी वन तो आंसर वन वाली कंडीशन रहेगी, तो इसका आंसर आएगा सिक्सटी वन। जब हम ए एक्स और ए बिट वाइज और बी करेंगे तो इसका आंसर आएगा सिक्सटी वन। तो यहाँ पे सी की वैल्यू आई है सिक्सटी वन, ए की सिक्सटी, बी की थर्टीन और सी की सिक्सटी वन। ठीक है, अब हम कर रहे हैं बिट वाइज एक्स और। एक्स और में क्या होता है, सेम बिट पे ज़ीरो और डिफरेंट बिट है तो वन, मतलब ज़ीरो ज़ीरो है तो आंसर ज़ीरो आएगा। तो इसका आंसर आएगा हमारा फोर्टी नाइन। ठीक है, सेम बिट पे ज़ीरो डिफरेंट बिट पे वन, मतलब वन ज़ीरो है तो वन आएगा। ठीक है, ये देख लिया था हमने। ठीक है, अब इसके बाद देख, बात देख रहे हैं हम बिट वाइज लेफ्ट शिफ्ट। ठीक है, वन बिट से लेफ्ट शिफ्ट कर रहे हैं, तो लेफ्ट शिफ्ट में जनरली ये याद रखना है मल्टीप्लाई बाय टू हो जाता है। ठीक है, एक बिट से शिफ्ट करने पे मल्टीप्लाई बाय टू, दो बिट से शिफ्ट करेंगे तो मल्टीप्लाई बाय फोर। ठीक है, तो एक बिट से लेफ्ट शिफ्ट कर रहे हैं, ए को तो साठ है तो वन ट्वेंटी हो जाएगा। तो ये सी की वैल्यू क्या आई वन ट्वेंटी, ए की सिक्सटी, बी की थर्टीन और सी की वन ट्वेंटी। ये सब हमने थ्योरी में करके देखा है, आप वो लेक्चर देख सकते हैं, उसके बाद इस प्रैक्टिकल को देख लेना। अब राइट शिफ्ट करके देखते हैं। राइट शिफ्ट कर रहे हैं वन बिट से, मतलब डिवाइड कर रहे हैं टू से, याद रखने के लिए कि टू से डिवाइड कर रहे हैं। तो टू से डिवाइड कर रहे हैं किसको, ए को, तो सिक्सटी को टू से डिवाइड कर रहे हैं तो क्या आंसर आएगा थर्टी। या फिर राइट शिफ्ट कर रहे हैं वन बिट, बाइनरी में लिखेंगे और फिर वन से वन बिट को राइट शिफ्ट कर देंगे, तो इसका आंसर आएगा सी का थर्टी, यह है सिक्सटी, थर्टीन और थर्टी। ठीक है, तो ये हमने देखा बिट वाइज लेफ्ट शिफ्ट और राइट शिफ्ट ऑपरेटर, ठीक है। बिट वाइज वंस कॉम्प्लीमेंट होता है, इसका ये सिंबल होता है, ठीक है। लेकिन कंपाइलर जनरली क्या करता है, जिसमें आगे वन आता है उसको नेगेटिव मानता है, उसका टूज कॉम्प्लीमेंट में आंसर देता है, ठीक है। तो इसमें कंपाइलर में तो टूज कॉम्प्लीमेंट में ही आंसर आएगा, वन कॉम्प्लीमेंट हमने देखा है केवल ज़ीरो को वन कर देगा और वन को ज़ीरो कर देता है, उसको बोलते हैं हम वंस, ठीक है। बट कंपाइलर क्या देगा, टूज कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। हम करके देखेंगे तो इसका आंसर आएगा माइनस में सिक्सटी वन के अराउंड, ठीक है। ए की वैल्यू क्या है, सिक्सटी, ठीक है, उसका two's complement minus sixty one आया, ठीक है। लेकिन हम इसको इस एक तरीके से चेक कर सकते हैं कि दो बार कॉम्प्लीमेंट अगर करेंगे हम तो क्या होगा, कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, वापस वही ओरिजिनल नंबर, तो कॉम्प्लीमेंट कॉम्प्लीमेंट ए करें तो सिक्सटी आना चाहिए, ए की वैल्यू क्या है सिक्सटी, तो ये आई सी में सिक्सटी, ए की सिक्सटी, बी की थर्टीन और सी की वैल्यू सिक्सटी, ठीक है। तो ये था हमारा bitwise operator. Bitwise operator के बाद हमने देखा था असाइनमेंट ऑपरेटर। असाइनमेंट मतलब इक्वल्स टू, ठीक है। जैसे हमने ए इक्वल्स टू सिक्सटी लिख रखा तो ये क्या असाइनमेंट ऑपरेटर ए में सिक्सटी जा रहा है, ठीक है। जो भी राइट साइड की वैल्यू होगी वो किधर जाएगी, लेफ्ट साइड में। हमने लिखा सी इक्वल्स टू ए, मतलब सी में किसकी वैल्यू जा रही है, ए की, और ए में क्या है साठ, तो सी में भी क्या चले जाएगा साठ, तो क्या है साठ तेरह और साठ, सी की वैल्यू भी साठ आई, ठीक है। हम इसे दो चीज़ भी लिख सकते हैं, C equals to A equals to B, तो सबसे ये राइट टू लेफ्ट चलेगा, तो पहले बी की वैल्यू ए में जाएगी और फिर ए की वैल्यू सी में, तो सारी वैल्यू थर्टीन थर्टीन हो गई, ठीक है, क्योंकि बी की वैल्यू थर्टीन ए में गई और फिर वही ए सी में गया। अब हमने एक फाइव लिखा तो फाइव बी में जाएगा, ए में भी जाएगा और सी में भी जाएगा, तो तीनों की वैल्यू क्या हो गई फाइव फाइव फाइव, ठीक है। ये राइट टू लेफ्ट चलता है असाइनमेंट ऑपरेटर, ठीक है। अब असाइनमेंट ऑपरेटर के साथ में हमने शॉर्ट हैंड ऑपरेटर या शॉर्टकट ऑपरेटर भी बोलते हैं, जिसमें हम लिखते हैं, जैसे हमने लिखा A plus equals to two, इसका मतलब क्या होगा A equals to A plus two, तो उसको हम शॉर्टकट में लिख देते हैं, इसलिए इसको शॉर्टकट या शॉर्ट हैंड ऑपरेटर भी बोलते हैं। तो A plus equals to two को हम क्या करेंगे, जब इस एक्सप्लेन होगा तो A equals to A plus two expand करेंगे तो A equals to A plus two, ठीक है। तो इसको हम करके देखते हैं, हम ए में ही वैल्यू चेंज कर लेते हैं या सी में वैल्यू चेंज कर लेंगे। ए की वैल्यू क्या है, सिक्सटी है हमारे पास, ठीक है। तो हम यहाँ से सी को हटा देते हैं, बी को भी हटा देते हैं, केवल ए की वैल्यू चेक करना है तो केवल ए की वैल्यू रखते हैं, ठीक है। तो ए में हमको टू प्लस करना है तो हम उसको शॉर्टकट में क्या लिख सकते हैं, A equals to A plus two लिखने के बजाय, क्योंकि वैल्यू उसी में स्टोर करनी, A plus equals to two, तो सिक्सटी में टू जोड़ेंगे और स्टोर भी ए में ही होगा, तो ए की वैल्यू क्या हो जाएगी अब sixty two, A is equals to A plus two, तो ए की वैल्यू सिक्सटी टू हो जाएगी। रन करा हमने, ये वैल्यू आई सिक्सटी टू, ठीक है। ऐसे ही हम A minus equals to two कर सकते हैं, तो सिक्सटी में से टू माइनस होगा, इसको हम कैसे देखेंगे, A equals to A minus two, तो सिक्सटी में से टू गया तो फिफ्टी एट।
इसे मल्टीप्लाई कर सकते हैं हम A multiply equals to two मतलब सिक्सटी इंटू टू और वैल्यू किसमें असाइन होगी? ए में तो वन ट्वेंटी ठीक है? इसे डिवाइड कर सकते हैं हम A divide equals to two मतलब A equals to A divide by two sixty को टू से डिवाइड करेंगे तो थर्टी आंसर आएगा। और असाइन भी ए में ही हुआ। ठीक है? तो ये और मॉड्यूलो भी है remainder operator A modulo two करेंगे सिक्सटी को टू से डिवाइड करेंगे तो क्या रिमाइंडर बचेगा? ज़ीरो थर्टी टाइम्स पूरा डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पे आ जाएगा ज़ीरो ए में ही स्टोर होगा। ठीक है तो ये सारे असाइनमेंट के साथ यूज़ होता है और बिट वाइज के साथ यूज़ होता है। A and equals to two करा हमने। ठीक है तो ए में क्या है सिक्सटी या फिर हमने जो पिछला अभी क्वेश्चन देखा, उसमें हमने देखा था सिक्सटी और थर्टीन का ही करा था क्वेश्चन लिखा हुआ ही है हमारे पास तो हम वही करके देखते हैं, हमारे आंसर वही आएँगे। ठीक है तो सिक्सटी और थर्टीन का करेंगे। मतलब A and equals to ten लिया अभी हमने तो एट आया। तो हम पहले वाला क्वेश्चन ही सॉल्व करते हैं, टेन के साथ एट आया, ये कॉपी में सॉल्व करेंगे तो इजीली आ जाएगा। जहाँ दोनों वन हो वहाँ वन और बाकी जगह ज़ीरो, सिक्सटी को और टेन को बाइनरी में लिख के करेंगे तो ठीक है। अब सिक्सटी और थर्टीन का ही लेके करते हैं हम, तो हमारे पास ये आया ट्वेल्व, तब भी हमारे पास आंसर ट्वेल्व आया था। A X OR equals to thirteen मतलब A is equals to A X OR thirteen, तो इसका आंसर आया सिक्सटी वन। अभी जस्ट हमने इसके पहले देखा, उसमें भी यही आंसर आया था, एक्स और का फोर्टी नाइन आया था। ठीक है, तो ए एक्स और थर्टीन करा हमने, तो ये आंसर आया इसका फोर्टी नाइन। ए में ही वैल्यू वापस इनिशलाइज हो रही है। ठीक है, अब हमने लेफ्ट शिफ्ट और राइट शिफ्ट भी देखा था। लेफ्ट शिफ्ट किससे करा था हमने, वन से, तो वन ट्वेंटी आंसर आया था। ठीक है, ये देखते हैं, ये वन ट्वेंटी आंसर आया। और ये राइट शिफ्ट वन बिट से करा था, मतलब आधा हो जाता है याद रखने के लिए, तो डिवाइड बाई टू हो जाता है, तो थर्टी आंसर आया था और अभी भी थर्टी आया। ठीक है, तो हम शॉर्टकट तरीके से ऐसे असाइनमेंट ऑपरेटर लिख सकते हैं। ठीक है, और ये कैसा है, बाइनरी ऑपरेटर टाइप ही है, क्योंकि दो ऑपरेंड लग रहे हैं और उसी में वैल्यू इनिशियलाइज हो रही है। ठीक है, इसके बाद हमारे पास अगला टाइप है इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट ऑपरेटर। इंक्रीमेंट मतलब बढ़ना और डिक्रीमेंट मतलब घटना, प्लस प्लस और माइनस माइनस, ये यूनरी ऑपरेटर है, एक ही ऑपरेंड लगता है इसमें। ठीक है, तो हम वैल्यू ले लेते हैं, ए की वैल्यू लिए, सी में लिखा हमने ए प्लस प्लस, ठीक है, प्लस प्लस लिखा है, या पहले ले लेते हैं प्लस प्लस ए, ना प्लस प्लस ए लिखा है मतलब ए की वैल्यू पहले बढ़ेगी फिर असाइन होगी। ठीक है, तो ए की वैल्यू सिक्सटी है, सिक्सटी बढ़ेगी तो क्या हो जाएगी सिक्सटी वन, और वो किसमें असाइन हो जाएगी सी में, तो सी की वैल्यू सिक्सटी वन और ए की वैल्यू बढ़ के अपने आप उसमें भी स्टोर होगी। प्लस प्लस ए का मतलब होता है A is equals to A plus one, तो ए प्लस वन होके किसमें इनिशलाइज होगा ए में ही, तो ए की वैल्यू सिक्सटी वन होगी और सी की वैल्यू भी सिक्सटी वन होगी।
ये दोनों की वैल्यू क्या है? सिक्सटी वन सिक्सटी वन ठीक है, इसमें बस डिफरेंस क्या है वो देख लेते हैं हम, याद क्या रखना है। अगर पीछे प्लस प्लस है मतलब इसको बोलते हैं पोस्ट फिक्स और प्रीफिक्स तो ये पोस्ट फिक्स है। पोस्ट फिक्स है तो पहले असाइन होगा और बाद में इंक्रीमेंट होगा। तो असाइन होगा पहले तो पहले सिक्सटी असाइन हो जाएगा सी में। सी की वैल्यू सिक्सटी और उसके बाद फिर ए में वैल्यू बढ़ेगी। तो ए की वैल्यू एक बढ़ेगी तो सिक्सटी वन तो ए की वैल्यू आएगी सिक्सटी वन और सी की वैल्यू सिक्सटी तो यहाँ पे आया सिक्सटी वन और सिक्सटी ये माइनर सा डिफरेंस है, ठीक है प्रीफिक्स और पोस्ट फिक्स में। पहले प्रीफिक्स आया तो पहले ही बढ़ाओ और असाइन करो, और पोस्ट फिक्स आया तो पहले असाइन कर दो और फिर बाद में बढ़ाओ। क्लियर है? ये हमने माइनस माइनस लिखा बाद में तो पहले तो वैल्यू सिक्सटी आ जाएगी और फिर ए की वैल्यू माइनस होगी तो फिफ्टी नाइन हो तो ए की वैल्यू फिफ्टी नाइन और सी की वैल्यू सिक्सटी क्योंकि सिक्सटी पहले असाइन हो गया था। ठीक है, माइनस माइनस करा तो पहले माइनस होगा, पहले माइनस होगा तो पहले वैल्यू फिफ्टी नाइन हो जाएगी और वही सी में असाइन भी होगी तो सी में भी फिफ्टी नाइन और ए में भी फिफ्टी नाइन, दोनों की वैल्यू फिफ्टी नाइन फिफ्टी नाइन। ठीक है, तो ये था हमारा इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट ऑपरेटर। इसको हम और प्रैक्टिकल एग्जांपल करके देखेंगे जो हमने थ्योरी में सारे क्वेश्चंस करे थे सेम वैसे ही। इसके बाद हमने पढ़ा था कंडीशनल ऑपरेटर या टर्नरी ऑपरेटर। टर्नरी क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसमें तीन ऑपरेंट लगते हैं। ठीक है, तो इसका, इसको सॉल्व करके देखते हैं हम। इसमें का एक्सप्रेशन क्या है? पहले एक्सप्रेशन वन आएगा, कंडीशन आएगी। अगर ट्रू हुआ तो क्वेश्चन मार्क के बाद वाला पार्ट चलेगा और फॉल्स हुआ तो कॉलन के बाद, दो डॉट के बाद वाला पार्ट चलेगा। ठीक है, तो हम यहाँ कंडीशन लिख के देखते हैं। ए की वैल्यू सिक्सटी है, बी की थर्टीन। ब्रैकेट में भी लिख सकते हैं नॉर्मल भी, ए ग्रेटर देन बी। अगर ये कंडीशन ट्रू हो तो ए की वैल्यू सी में चले जाए और अगर फॉल्स हो तो बी की जो वैल्यू है वो सी में चले जाए। मतलब इसके जगह रिप्लेस हो जाती वो वैल्यू। क्वेश्चन मार्क के बाद जो लिखा, अगर कंडीशन ट्रू है तो केवल ए रह जाएगा, बाकी सब हट जाएगा, और फॉल्स हुआ तो बी रह जाएगा और बाकी सब हट जाएगा। ठीक है, साठ तेरह से बड़ा है, सही है, तो कौन सा चलेगा? क्वेश्चन मार्क के बाद वाला ए, मतलब ए सी में चले जाएगा, साठ वैल्यू सी में चले जाएगी। ठीक है, तो सी में क्या आया? साठ। ठीक है, अब कंडीशन को चेंज कर देते हैं हम। अब साठ तेरह से छोटा है क्या? नहीं है, नहीं है तो फॉल्स पार्ट मतलब कॉलन के बाद वाला चलेगा, मतलब बी की वैल्यू किसमें जाएगी? सी में। इस पूरी कंडीशन की जगह बी वाली वैल्यू आ जाएगी थर्टीन, तो सी में आएगा थर्टीन। क्लियर है? ठीक है, हम यहीं पे प्रिंट भी करवा सकते हैं। जैसे हम लिखते हैं ए लेस देन बी, अगर सही है तो ए is greater, और फॉल्स में हम लिख देते हैं, ट्रू पे हम लिख रहे हैं ए is greater और प्रिंट एफ में हम लिख रहे हैं बी is greater.
ठीक है, अभी क्या है condition A less than B साठ अगर तेरह से छोटा है तो क्या आया बी इज़ ग्रेटर आ गया। ठीक है, बाद में उसी की वैल्यू पहले वाली प्रिंट हो रही है। ठीक है, वैसे कंडीशन उल्टी लिख दी हमने, ये जो स्टेटमेंट लिखा ये ए ग्रेटर देन बी के लिए लिखा, अगर सही हो तो ए ग्रेटर और नहीं तो बी तो अभी आया ए इज़ ग्रेटर ठीक है, वो पहले उल्टा लिख दिया था। तो ये मेन जो लिखा हुआ है ये ए ग्रेटर देन बी के लिए लिखा हुआ है, ठीक है। अब सी की वैल्यू इसमें प्रिंट हो रही है सी को हटा देते हैं कमेंट में डाल देते हैं हम इसको। तो एक साठ तेरह से बड़ा है हाँ बड़ा है मतलब पहली वैल्यू बड़ी है, इसलिए ए इज़ ग्रेटर क्योंकि ए ग्रेटर है ए की वैल्यू साठ थी, ठीक है। तो ये था हमारा कंडीशनल ऑपरेटर या टर्नरी ऑपरेटर इसमें तीन ऑपरेंड लगते हैं या तीन एक्सप्रेशंस यूज़ करते हैं हम इसमें, ठीक है। इसके बाद हमने देखे थे स्पेशल ऑपरेटर या मिसलेनियस ऑपरेटर या एम आई एस सी जिसको बोलते हैं Operators ठीक है। उसमें हमने देखा था comma operator size of operator pointer के रिलेटेड और स्ट्रक्चर के। तो पॉइंटर स्ट्रक्चर के बाद में देखेंगे हम, पहले कॉमा ऑपरेटर देख रहे हैं, जब पॉइंटर पढ़ेंगे तो। हमने लिखा C equals to five six seven तो comma operator left to right चलता है तो लेफ्ट की वैल्यू क्या है? फाइव वो फाइव जो है वैल्यू वो सी में असाइन हो जाएगी और सिक्स सेवन का कोई मतलब नहीं रह जाएगा वहाँ, केवल सी में क्या असाइन हो जाएगा? फाइव क्योंकि कॉमा के साथ लेफ्ट टू राइट चलता है। ठीक है तो सी में क्या असाइन होगा? फाइव उसके बाद सिक्स और सेवन ऐसे ही रह जाएँगे। ठीक है तो रन करके देखते हैं हम सी में क्या असाइन हो गया? फाइव ठीक है, लेकिन बस इसमें आपको याद रखना, अगर ब्रैकेट लगा दिया तो कौन सी वैल्यू आएगी? राइट साइड वाली सेवन। ठीक है, ब्रैकेट लगाने पे राइट क्यों आई? क्योंकि फाइव ब्रैकेट पहले सॉल्व होगा तो ब्रैकेट सॉल्व हुआ तो कॉमा से लेफ्ट टू राइट तो चला, पाँच चला, छः चला, लास्ट में क्या बचा? सात बचा, फिर ब्रैकेट खत्म हो रहा है तो लास्ट वाली वैल्यू क्या थी? सात, वो सात किसमें असाइन हो गया? सी में, ब्रैकेट के कारण। और ब्रैकेट नहीं होगा तो लेफ्ट चलेगा तो लेफ्ट टू राइट ही। ठीक है, तो ब्रैकेट नहीं होगा तो पहली वैल्यू असाइन हो जाएगी और अगर ब्रैकेट होगा तो लास्ट वाली वैल्यू असाइन होगी। ठीक है, अब इसमें हम देखते हैं, हमने लिखा x equals to ten comma y equals to five comma x plus y. ठीक है, तो अब पहले ब्रैकेट सॉल्व होगा, ब्रैकेट की प्रायोरिटी ज़्यादा है, ब्रैकेट के अंदर कॉमा ऑपरेटर है तो लेफ्ट टू राइट चलेगा। ठीक है, तो लेफ्ट में क्या है? एक्स इक्वल्स टू टेन चला तो एक्स टेन एक्स में क्या चला गया? टेन, फिर आगे बढ़ा वाई में क्या चला गया? फाइव, और फिर टेन और फाइव को प्लस करा तो क्या हुआ? फिफ्टीन। ठीक है, अभी हमारे पास ए और बी ले रखा तो हम एक्स वाई को चेंज कर लेते हैं। हमने थ्योरी में एक्स वाई लिया था तो इसको ए और बी से रिप्लेस कर लेते हैं। ठीक है, तो ए में अब सिक्सटी था लेकिन अब क्या हो जाएगा? टेन, बी में थर्टीन था लेकिन फाइव, और टेन और फाइव जुड़ के क्या हो जाएंगे? फिफ्टीन, और ब्रैकेट है तो लास्ट की जो वैल्यू है वो सी में असाइन होगी, तो आंसर क्या आएगा? फिफ्टीन। ठीक है, अगर ब्रैकेट हटा दें तो क्या होगा? C equals to A equals to ten assignment इसके पहले ही देखा हमने तो टेन की वैल्यू ए में जाएगी और वही वैल्यू सी में जाएगी मतलब सी में क्या आ जाएगा? टेन फिर बी में क्या आएगा? Five comma operator left to right चलेगा। लेकिन ए प्लस बी चलेगा क्या? नहीं चलेगा। चलेगा, लेकिन उसका कोई मतलब रह जाएगा क्या? कहीं इनिशलाइज हो रहा है वो? कहीं नहीं हो रहा है, ठीक है? तो उसकी वार्निंग भी आएगी, वो भी देखेंगे हम। तो हम यहाँ तीनों वैल्यू प्रिंट करवा रहे हैं ए बी और सी की। तो सिक्स ए की वैल्यू टेन हो जाएगी बी की फाइव और सी की टेन टेन फाइव टेन ठीक है? ये देखो वार्निंग आ रही है एक, ये वार्निंग इसके लिए आ रही है ए प्लस बी के लिए। कोड हैज़ नो इफेक्ट क्योंकि ए प्लस बी जो हमने लास्ट में लिखा उसका कोई मतलब नहीं है, उसका कोई इफेक्ट ही नहीं है कोड का, क्योंकि वो कहीं इनिशलाइज भी नहीं हो रहा है, कुछ भी नहीं कर रहा है, ठीक है? और इसमें जो हमको एक और ऑपरेटर देखना है साइज़ ऑफ ऑपरेटर बाकी हम जब पॉइंटर पढ़ेंगे तब देखेंगे और स्ट्रक्चर में देखेंगे, और एक टाइप कास्टिंग का भी देखेंगे जब टाइप कन्वर्जन पढ़ेंगे। तो हमने लिखा इसमें साइज़ ऑफ ऑपरेटर के लिए क्या यूज़ करते हैं हम? साइज़ ऑफ और सी सी क्या है? वेरिएबल किस टाइप का? इंटीजर टाइप का। तो ये टू बाइट रिटर्न करेगा। तो ये लास्ट में क्या आया? सिक्सटी थर्टी और टू साइज़ ऑफ क्या करता है? नंबर ऑफ बाइट्स रिटर्न करता है, ठीक है? टू या हम डायरेक्ट इंटीजर भी लिख सकते हैं, जो भी डाटा टाइप है तो उसकी साइज़ रिटर्न करेगा टू हम इसकी जगह डबल लिख सकते हैं। डबल कितनी बाइट रिटर्न करेगा? एट बाइट्स तो ये रन करा तो क्या आया? एट ठीक है? इस टाइप से साइज़ ऑफ ऑपरेटर वर्क करता है। हम उसमें वेरिएबल भी दे सकते हैं, ठीक है? इसका मेनली यूज़ देखते हैं हम एरे और स्ट्रक्चर में कि उनकी साइज़ क्या है। तो हम एक एरे डिक्लेयर करते हैं इंटीजर ए और एरे एरे की साइज़ कितनी है? ट्वेंटी तो अब इसको समझो ट्वेंटी एलिमेंट्स है। किस टाइप के? इंटीजर टाइप के। इंटीजर की साइज़ कितनी होती है? टू बाइट की। और टू बाइट के कितने एलिमेंट्स है? ट्वेंटी तो टोटल साइज़ कितनी होगी? फोर्टी ठीक है तो हम देखते हैं साइज़ ऑफ ए ए की साइज़ ठीक है, यहाँ पे हम सी की वैल्यू पहले प्रिंट करवा लेते हैं। या सी ये हटा ही देते हैं। हम केवल साइज़ ऑफ देखते हैं, केवल ए की साइज़ क्या आ रही है। ए हमारे पास एरे है, उसको रन करते हैं। एरर आ रही है एल वैल्यू अच्छा ए की हमने वैल्यू दे रखी है इसलिए उस वैल्यू को डिलीट कर देते हैं क्योंकि एक एरे है। ए में वैल्यू नहीं जा सकती ए में बहुत सारे एलिमेंट्स है। ठीक है तो ए इक्वल्स टू लिखा था, उसको डिलीट कर दिया हमने। अब चलाएँगे तो अब इसकी साइज़ आएगी फोर्टी इसकी साइज़ आई फोर्टी बाइट्स ठीक है? क्यों आई? क्योंकि बीस एलिमेंट्स है और सब एक एलिमेंट की साइज़ टू बाइट्स तो बीस बीस दूनी चालीस, ठीक है?